हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बीएड की स्कूल बेस्ट एक्टिविटी की फाइल, जिसका इंडेक्स है देख लीजी आप, जिसमें डेल्पमेंट ओफ सीसी, सक्सम स्कीम, और टीचिंग लर्निंग मेटिरियल, लेसन प्लान, को करिकुलर एक यह जो स्कूल इंटेंसिप में हम जो इंटेंसिप लगा कि आते हैं, उसका सर्टिफिकेट है, जो हमें लगाना है फाइल में, फिर उसकी बाद है कोपरेशन बाई स्कूल, जो हमें स्कूल में कोपरेशन मिलता है टीचर्स के द्वारा, उसको हमें लिखना है, पिर इसके बाद आता है development of CC, स्टार्ट होता है हमारा topic, इसमें हमें development of CC में सबसे पहले करना है, introduction, meaning, definition, फिर हमें CC का proper meaning बताना है कि CC का मतलब continuous, comprehensive or evolution का meaning क्या होता है फिर हमें करना है features of CC, बी CC की क्या विशेशता है है, उसके बाद आता है CC की objectives और importance, कि CC की क्या उदेश्य है, उसका क्या मेतल है फिर है CC की merits और demerits फिर हमें जो accuracy paper लगाने होते हैं, जो हमारे subject है, B.E.D. में लिए हुए, जैसे की SS और English होता है तो हमें उसके half yearly monthly exam लगाने होते हैं और उनका report भी लिखना होता है कि किस बच्चे ने कितने marks gain की है यह SS का है इंग्लिस का और फिर उसके बाद इंग्लिस और SS का half yearly exam का result लिखना होता है फिर हमारे मंतली exam भी होते हैं स्कूल्स में तो वो लगाने हैं उनके exam paper फिर उनका result फिर हमें जय सी सी परफॉर्मा लगाना है फिर स्कूल का report card लगाना है बच्चों का फिर आता है सक्सम अगर आपके स्कूल में सक्सम योजना है तो आप उसके बारे में भी लिखेंगे की सक्सम योजना क्या है और स्कूल में कैसे चल रही है फिर सक्सम के एक्जाम भी होते हैं बच्चों के तो हम उनके उन्हें एक्जाम पेपर लगाएंगे और उनका रिपोर्ट भी लिखेंगे उनका रिजल्ट केसा रहा फिर आता है हमारा टोपिक ड्वेल्प्मेंट आफ टीचिंग लर्निंग मेटीरियल इसमें हमें पहले करना है कि टीचिंग लर्निंग मेटीरियल होता क्या है इसका इंट्रोडक्शन देनी है और मिनिंग देनी है फिर हमें इसका क्लासिफकेशन करना है कि teaching learning material यानि instructional material की classification होती किसे यह देख लिजी आप द्यान से उसके बाद हमें क्या करना है कि जो हमारी subject है बेड में लिए वे उनमें हमने school internship में कौन-कौन से teaching ads use की कौन-कौन से teaching ad use की जा सकती है उनके बारे में लिखना है और उनकी pics लगानी है फिर हमारा दूसरा subject जिस एक जो भी है मेरे पास English है तो मैं उसका लगा रही हूं English का जो भी teaching ad हम use कर सकते है उसके बारे में लिखना है और उसकी pics लगानी है जिसे tense की ओभी article फिर आता है हमारा lesson plan हम class में जाने से पहले lesson plan करते हैं तो वही हमें लिखना है कि पहले तो हमें यह लिखना है कि lesson plan होता क्या है इसका meaning introduction definition यह सब लिखना है कि lesson plan क्या चीज़ है फिर हमें lesson plan की need and importance बतानी है फिर हमें जो है इसके instructional के objectives बताने हैं कि हम किन objectives को पूरा करने के लिए lesson plan बनाते हैं फिर यह है कि हम किन steps को follow करके lesson planning करते हैं तो यह Harvard के द्वारा दियो गे 5 step हैं उनको follow करके हम बनाते हैं फिर हमें lesson plan का format भी देना है उसके बाद आता है co-curricular activities हमारी जो school में curriculum के साथ साथ जो other activities होती है वही तो हम पहले बताएंगी कि co-curricular activities होती क्या है इसका introduction, meaning, types फिर उसके बाद आता है कि हमारी school में कौन-कौन से activities हुई थी internship के दोरान जैसे कि Children's Day, Diwali celebration फिर उनकी सामने pics भी लगानी है में जैसे कि Hindi दिवस आगया Gandhi जैन्ती फिर उसके बाद आता है school functioning कि school में क्या-क्या activities होती थी तो पहले हम लिखेंगे morning assembly के बाद हम लिखेंगे morning assembly होती है तो इसके अंदर हम बताएंगे morning assembly होती क्या है उसका meaning, definition और उसके अंदर क्या-क्या common activities होती है morning assembly में फिर उसके बाद हम लिखेंगे morning assembly के activities जिसे prayer, राष्ट रेगान, सूवी, चर्म, thoughts और slogans उसके सामने हम pics भी लगाएंगे फिर आता है हमारा mid-day meal इंडिया में हर government school में बच्चों को 6-8 class तक mid-day meal provide किया जाता है तो हम उसके बारे में लिखेंगे पहले कि mid-day meal होता क्या है, उसका objectives क्या है mid-day meal देने का फिर हम लिखेंगे कि school में mid-day meal के से चल रहा है क्या facilities है mid-day meal के लिए और हम लिखेंगे कि mid-day meal का menu क्या है उसकी pics लगाएंगे उसके बार आता है time table school का time table क्या है हम देखेंगे time table इसमें बच्चों को क्या मतलब कैसे अर्जेस्ट करना है time को बढ़ाने के लिए फिर उसके बाद आता है school report जिसमें हमें school के बारे में लिख रहे हैं कि school में मतलब स्कूल को कब establish किया गया उसके अंदर क्या क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है टीचिंग स्टाफ कितने हैं स्टूडेंट्स कितने हैं इसमें सक्सम्योज ना है या नहीं है तो के से चल रही है फिर facilities के वारे में लिखेंगे कि कौन कौन ची facilities हैं तो इस तरह हमारी बच्चों ये school based activity फाइल त्यार करनी है अगर आपको मेरी फाइल पसंद आई तो प्लीज लाइक और कमेंट जरूर करें